दोस्तों यह मैंने इसमें 15 ml मैं देखो यह 15 ml है 15 ml सोना कोट लिया हुआ है यह अभी मैं इस डबी में इसको डाल देता हूं यह 15 ml सोना कोट मैंने इसमें डाल दिया है 15 ml सोना कोट मैं दोस्तों अभी मैं सेंट्रिलाइजर सोलुशन है मैंने बना हुआ है इसमें मैं अगर समझो चार ग्रैम पाउडर लिया हुआ है तो 20 ml उसमें पाणी मिक्स करके इसे मैंने बना है तो अभी मैं इसमें गिन के 12 बून डालूंगा 1,2,3,4,8,6,7,8,9,10,14,14 और मैं भी इसे दिरे-दिरेश्ट मिलाएं तो अच्छे से इसको मिक्स कर लें है यह देखो जब हम मिक्स करते है तो इसमें इसी यह ब्लू लाइने दिखती है यह जो ब्लू लाइने जब तक दिख रही है तब तक हमें इसे हिलाना है जब यह लाइन ले अंदर की दिखना बंद हो जाए तो समझना इस एंटिलाइजर अच्छे से मिक्स हो गया है दोस्तों यह मैंने थोड़ी देर के लिए इसको टैक करकर रख देया तान दे रहे हैं अभी हमें इसे खोल के देख लेंगे इसमें जो बबन्स आये दोस्तों आप ऐसे एक सुई ले सकते हो या कोई भी चीज़ से इसमें जो बबल्स दिख रहे है छोटे छोटे इसे आप पॉड़ दीजिए आप इसे थोड़ी दर के लिए छोड़ देते हो तो बबल्स जो बन्लते हैं वहां उपर आजाते हैं हम उसे पोड़के अन्काल से इंग करें अग्यां कर देंक हुआ है यां यां एक है इस वह जोजब टॉक्प्ट इस्चछ दुट श्च भी जिए शोगं जिए अच्छ पॉले पॉल्टिन हमेशा दोस्तों पर से करनी है जैसे सुख जाएगा दोस्तों यह हमारा मेश पूरी तरह से सुख गया है अब हम इसे एक्सपोज करेंगे अब इसके पर रेडी है इस पर उमें यह रखता हूं इसके दो वाइट पर रखेंगे तरह अब इसके टाइमिंग के बारे जो सब्सक्राइब करता हूं और दोस्तों अभी हमारा टाइमिंग पूरा हो गया है अब सब्सक्राइब करता हूं और बोश करेंगे अब कर रहे हैं कि अब्सक्राइब सब्सक्राइब करता है अच्छे तरिके से खुल गए है यह देखो दोस्तों यह हमारे पूरी तरह से एकदम अच्छी तरह से खुल गई है जो स्क्रीन अभी एक्स्पोज की थी आपको दिखाया था वही इन मोलक मैं अब यह प्रेंट कर रहा हूं जैपर इसी स्क्रीन प्रेंट आ रही है एकदम बढ़िया इस प्रकार से आप भी स्क्रीन प्रेंटिंग कर सकते हो एक्सपोजिंग टाइम में इसके लिए नहीं बता है आपको प्रेंट आपको टाइमिंग नहीं बता है और यूट्यूब पे आप अलग-अलग इंसानों की वीडियो देखने असे बजाए इस एक ही का पूरा प्रोसेस फॉलोग किजिए तो आपको स्क्रीन प्र और जाएगी अधरवाइस क्या होता है किसी रेक इतना पानी डाल के सेंट्रिलाइजर में बनाया किसी ने क्या किया है तो अलग-अलग अलग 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 आता है ठीक है फैंक्यूब कर दो